और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एसएससी जीडी 2023-24 में फाइनल सिलेक्शन की गारंटी लेकर मैं आया हूं। क्यों? क्योंकि मेरे हाथ में 80 नंबर है। मैं चाहता हूं कि दुनिया में जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, और तुम्हारा ऐसा वक्त बदले, ऐसा वक्त बदले कि नीम के पेड़ में भी आम आने लगे। तो दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है और आपकी ये बात मैं सिद्ध करूंगा, क्योंकि रोज सोमवार से लेकर शनिवार मैं शाम 6 बजे रीजनिंग और रात 8 बजे हिंदी, यानी 80 नंबर मेरे हाथ में, 40 नंबर रीजनिंग, 40 नंबर हिंदी। लेकिन फिर आपकी बात आती है कि सर हमें टॉपिक वाइज पढ़ना है, प्रीवियस ईयर पेपर आप सोमवार से शनिवार पढ़ाएंगे तो हम टॉपिक कब पढ़ेंगे? तो टॉपिक हर रविवार, हर संडे शाम को 6 बजे रीजनिंग टॉपिक वाइज, रात 8 बजे सामान्य हिंदी टॉपिक वाइज, यानी हर संडे टॉपिक और मंडे से सैटरडे प्रीवियस ईयर पेपर की तबाही तैयारी कराने मैं आ रहा हूं। तो जुड़िएगा जरूर ssc adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर शाम 6 बजे रीजनिंग के लिए, रात 8 बजे हिंदी के लिए। इंतजार रहेगा आपका। नमस्कार साथियों, मैं हूं अतुल अवस्थी और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एसएससी जीडी 2023-24 में फाइनल सिलेक्शन की गारंटी लेकर मैं आया हूं। क्यों? क्योंकि मेरे हाथ में 80 नंबर है। मैं चाहता हूं कि दुनिया में जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, और तुम्हारा ऐसा वक्त बदले, ऐसा वक्त बदले कि नीम के पेड़ में भी आम आने लगे। तो दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है और आपकी ये बात मैं सिद्ध करूंगा।
नमस्कार बचवा लोग, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ssc adda247 पर नवदीप सर के साथ इस SSC CGL और CHSL की गुरुकुल सीरीज में। दोस्तों जैसा कि हमने आपसे प्रॉमिस किया था 100 एपिसोड्स लेकर के आएंगे और 10 ऑन 10 एपिसोड्स लेकर के आएंगे, लेकिन कल कुछ ऐसे काम आए जिन काम की वजह से हम इस एपिसोड को प्रॉपरली बना नहीं पाए, इसलिए आपके लिए आज प्रैक्टिस सेट ही लेकर के आए हैं। लेकिन कल से ये एपिसोड्स बन जाएंगे और इन एपिसोड्स के बनने के बाद हम आपको सबसे पहले जो प्रॉमिस की हुई सीरीज थी हिस्ट्री 10 ऑन 10, वो हिस्ट्री 10 ऑन 10 से शुरुआत करके आपको सारे एमसीक्यूज और थ्योरेटिकल पोर्शन को कवर करवाना शुरू कर देंगे। तो बताइए दोस्तों, सभी लोग तुरंत एक बार कमेंट सेक्शन में लिखिए, तैयार हैं? चला जाए, शुरू किया जाए आज के सेशन को। चलिए दोस्तों, वैसे तो मुझे पता ही है कि आप लोग तैयार हैं, उसमें तो कोई रोक टोक है ही नहीं, है ना। जबरदस्त तरीके से आज तैयार नहीं हो पाया सेशन, बस इसलिए आप लोगों को प्रैक्टिस कराएंगे, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो दोस्तों, अड्डा ऐप अगर अभी तक आपने नहीं डाउनलोड किया है तो जो लोग इस सेशन को लाइव देख रहे हैं बाबू, वो कमेंट सेक्शन से अड्डा ऐप डाउनलोड कर लें, और जो लोग इस सेशन की रिकॉर्डिंग देख रहे हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के अड्डा ऐप डाउनलोड कर लें। वहां पर लिंक दी हुई है, ऐप की लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो सीधे प्ले स्टोर पहुंच जाइएगा और अपने क्वेश्चंस और पीडीएफ के लिए ऐप के अंदर ही आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। ऐप के अंदर होम पेज पर जाइए, कम्युनिटी पर जाइए, एक्सप्लोर ग्रुप पर जाइए और जीएस बाई नवदीप सर पर जाइए और यहां जाकर के आप आराम से हमें कनेक्ट कर सकते हैं। ssc adda247 यानी कि इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, सब्सक्राइब कीजिए और काम बन जाएगा। चलो दोस्तों, अच्छा कल वाले जो कुछ प्रश्न बचे हुए थे उन प्रश्नों के ऊपर थोड़ी एक चर्चा कर ली जाए। ये बताइए कि उपनिषद क्या है? उपनिषद क्या है? हिंदू धारणा का एक स्रोत है, हिंदू फिलॉसफी, हिंदू दर्शन के बारे में बताते हैं, या ये प्राचीन हिंदू कानूनों की किताबें हैं, एंशिएंट हिंदू लॉज हैं, प्रेयर्स टू गॉड हैं, भगवान से कोई नियमित प्रार्थना है, या फिर ये आदमी के सामाजिक व्यवहार पर किताबें हैं। किस चीज के ऊपर ये किताबें हैं, इसके बारे में बताइए। उपनिषद क्या है? सोर्स ऑफ हिंदू फिलॉसफी है, बुक ऑन सोशल बिहेवियर है, book of ancient Hindu laws है, या प्रेयर्स टू गॉड है? ये बताइए जल्दी से फटाफट, ठीक है, जल्दी से आंसर करें। <clears throat> तो देखो दोस्तों, उपनिषद जो है ना, उपनिषद एक तरह से सोर्स ऑफ हिंदू फिलॉसफी है। ये हिंदू धर्म का दर्शन शास्त्र है। यूं कहो कि मेटाफिजिक्स ऑफ हिंदुइज्म, हिंदू धर्म का जो दर्शन शास्त्र है, हिंदू धर्म के दर्शन शास्त्र को हम उपनिषद कहते हैं। तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़े तो एक और क्वेश्चन है, ये बताइए उपनिषदों को फारसी भाषा में किसने ट्रांसलेट किया? उपनिषदों को फारसी भाषा में कौन ट्रांसलेट कर रहा था? अकबर ट्रांसलेट कर रहा है, औरंगजेब ट्रांसलेट कर रहा है, दारा शिकोह ट्रांसलेट कर रहा है, या फिर अकबर द्वितीय ट्रांसलेट कर रहा है? आपको बताना है कि who translated Upanishads into Persian, फारसी भाषा में उपनिषदों का अनुवाद करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? और दोस्तों, फारसी भाषा में उपनिषदों का अनुवाद करने वाले व्यक्ति का नाम है दारा शिकोह। अगर आपको नहीं पता है दारा शिकोह के बारे में तो कहानी याद रखिएगा। दारा शिकोह, दारा शिकोह शाहजहां का सबसे फेवरेट बेटा था। शाहजहां के चार बेटे थे जिनके बीच में उत्तराधिकार का युद्ध हुआ था। शाहजहां का समयकाल आप जानते हैं 1627 से 1658 तक। शाहजहां एक मुगल शासक, उसके चार बेटे दारा शिकोह, शाह शुजा, मुराद और औरंगजेब। अब इन चारों के बीच में जब सत्ता का युद्ध हुआ तो दारा शिकोह का औरंगजेब के साथ युद्ध हुआ। अब दारा शिकोह और औरंगजेब, इन दोनों के बीच में पहला युद्ध जो होता है उसे कहते हैं दोस्तों बैटल ऑफ धर्मत, धर्मत का युद्ध। और ये धर्मत का युद्ध शाह दारा शिकोह की तरफ से लड़ते हैं राजा जसवंत सिंह, कासिम खान वगैरह। औरंगजेब अपनी सेना लेकर के आता है, औरंगजेब इस युद्ध में जीतता है। दूसरा युद्ध हुआ दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में आगरा के पास, जिसको कहते हैं समूगढ़ का युद्ध, समूगढ़ का युद्ध। और तीसरा युद्ध हुआ औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच अजमेर के पास, जिसको कहते हैं दोराई। तो दोराई का युद्ध या इसे कहते हैं देवराय का युद्ध। देखो दोस्तों, 1658 में धर्मत का युद्ध, 1658 में ही समूगढ़ का युद्ध और 1659 में अंततः युद्ध होता है दोराई का। इस दोराई के युद्ध में दारा शिकोह जैसे व्यक्तित्व को हराने के बाद औरंगजेब दारा शिकोह को पकड़ करके पूरे आगरा में घुमाता है।
पूरे दिल्ली में, आगरा में, और पूरे दिल्ली में घुमा करके लोगों से कहता है उसके ऊपर टॉयलेट करो, फिर उसका सिर कटवाता है और सिर कटवाने के बाद अपने कैद पिता को आगरा में वो सर पार्सल करके भेजता है। सोचो आप। और जब खाना खाने वाला होता है ना शाहजहां, उसी समय पर वो पार्सल किया हुआ सर अचानक से उसके सामने पहुंचता है और सोचो तीन दिन तक उल्टियां करता रहा था शाहजहां। इतना क्रूर आदमी था ये औरंगजेब। एनीवेज, औरंगजेब की क्रूरता के ऊपर हमारा डिस्कशन नहीं है। हमारा डिस्कशन है कि फारसी भाषा में उपनिषदों को किसने ट्रांसलेट किया। उपनिषदों को ट्रांसलेट करना है ना, वेदों को ट्रांसलेट करना। दारा शिकोह का बड़ा इंटरेस्ट था कि जितने भी बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म की किताबें हैं उन सभी धर्म की किताबों को ट्रांसलेट करके फारसी भाषा में उनके ज्ञान को फारस तक पहुंचाया जाए। ये तीनों युद्ध याद रखिए, धर्मत का युद्ध, समूगढ़ का युद्ध, दोराई का युद्ध। धर्मत मध्य प्रदेश में है, समूगढ़ आगरा के पास है और दोराई अजमेर के पास है। इन तीनों की लोकेशन आपको पता चल गई। मध्य प्रदेश, समूगढ़ कहां है? ये आगरा यानी उत्तर प्रदेश, और दोराई मतलब अजमेर, ये राजस्थान। आगे चलें, एक और प्रश्न है, ये बताइए जल्दी से, शासन की एकात्मक पद्धति का क्या लाभ है? और क्वेश्चन था क्या? नहीं है। चलो ये बताओ, शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ क्या है? What is the advantage of unitary system of governance? ये आपके लिए बढ़िया बढ़िया प्रश्न लेकर के आया हूं। और याद रखिए, जो आपको कम्युनिटी में क्वेश्चन का पीडीएफ शेयर किया है ना, उन्हीं के क्वेश्चंस होते हैं ये। तो आप ये मत सोचना कि सर अलग से कहीं से क्वेश्चंस लेकर के आते हैं और कम्युनिटी में हमको अलग देते हैं। जो आपको क्वेश्चंस दे दिए हैं वही क्वेश्चंस यहां पर करते हैं, प्रैक्टिस होती है इससे और उसी से जुड़ी हुई जानकारियां इकट्ठा करते हैं। एक बार फटाफट से जल्दी सेशन को दोस्तों शेयर कर दीजिए, और जो लोग लाइक नहीं किए हैं प्लीज लाइक करो यार, कम से कम लाइक ही तो है जो हम आपसे डिमांड करते हैं, और क्या डिमांड करते हैं। चलिए एक बार को आप शेयर नहीं भी किए हैं पर कम से कम आते ही लाइक तो कर ही सकते हैं। अच्छी लगी मेरी बात तो थोड़ा ऐसे ऐसे कर दीजिए ना, ना लाइक कर दीजिए ना। राहुल जी भी ऐसा ही कहते हैं। अतिथि <laughs> अधिक अनुकूलनशीलता, दृढ़ राज्य, जनता द्वारा अधिक सहभागिता या सत्तावाद की कम संभावनाएं। शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ यह है यूनिटरी सिस्टम का कि स्ट्रांग स्टेट होगा, यानी शासन के पास पावर अच्छी होगी, और शासन के पास पावर अच्छी होने से शासन अपने हिसाब से चीजों को कर पाएगा, जो भी हिसाब किताब है उनका। ये बताइए कौन से देश का अलिखित संविधान है, मतलब किस देश में अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन का फंडा है? यूएस का, यूके का, पाकिस्तान का या इंडिया का? बताएं जल्दी से। ठीक है, जल्दी से बताइए, यूएस का, यूके का, पाकिस्तान का या भारत का? पाकिस्तान का तो खैर है ही नहीं कुछ संविधान। जब पाकिस्तान नाम आता है तो सोचते हैं कि लगभग दो तीन मिनट तक इस देश के बारे में थोड़ा भाषण दें। देखो, जिस देश की नींव ही झूठ पर रखी गई हो, जिसकी बुनियाद ही एक तरीके से फरेब में रखी गई हो, उस देश के बारे में क्या ही बात करना। मोहम्मद अली जिन्ना लगातार 1940 के लाहौर अधिवेशन में, है सॉरी कराची अधिवेशन में, माफ कीजिएगा, तो मुस्लिम लीग का एक अधिवेशन हुआ था 1940 में कराची में, कह रहा है हाथ में लोटा मुंह में पान लेके रहेंगे पाकिस्तान। लोग कहें ये क्या नारा हुआ, बोले नारा कुछ भी हो पाकिस्तान चाहिए। <laughs> तो एक तो ये फंडा पाकिस्तान का, फिर दूसरा आजकल देखो ना, Pakistan is an army driven state. मतलब कहने का ये है कि हर देश के केस में उनके पास सेना होती है, पाकिस्तान के केस में सेना के पास देश है, और सेना के पास देश होने का मतलब कि सेना जो चाहे वो कर रही है, जब जिसका मन करेगा उसको प्रधानमंत्री बना देंगे, जब जिसका मन करेगा उसको जमहूरे को लाके बैठा देंगे, ये सही सब चलता रहता है। पाकिस्तान का क्या है ना, पाकि अच्छा इस बीच में पिसेगा कौन? आवाम। उर्दू में आवाम कहो, हिंदी में जनता। बेचारी जनता सोच रही है क्या मस्खरापंती कर रहे हैं ये लोग। और तो और झूठ अलग पढ़ाते हैं यार। 1947 48 है ना, 1965, 1971 और 1999। मैंने पाकिस्तान की किताबें पढ़ी, पाकिस्तान की किताबों में इन सभी युद्धों में पाकिस्तान जीत गया है। अभी आप सोचो, पूरी दुनिया में आज तक तिरानवे हजार सैनिकों ने अगर विश्व युद्ध द्वितीय के बाद कहीं सरेंडर किया है तो वो है 1971 का युद्ध। सोचो आप, पाकिस्तान की सेना के तिरानवे हजार सैनिकों ने भारत की सेना के सामने घुटने रगड़ रगड़ के, नाक रगड़ रगड़ के सरेंडर कर दिया, आत्मसमर्पण कर दिया। और आत्मसमर्पण करने के बाद अब पाकिस्तान में पढ़ा रहे हैं, कह रहे हैं कि ये जो 1947 का युद्ध था, पैंसठ का युद्ध था, इकहत्तर का युद्ध था, निन्यानवे का युद्ध था, इन सभी युद्धों में हम लोग जीते हैं। अब बताइए बेचारी जनता क्या ही सोच रही है। जनता खुद ही, जनता जो पढ़ेगी वही जानेगी, उनको क्या पता ओरिजिनल इतिहास क्या है, उनको क्या पता कि पश्चिमी पाकिस्तान के साथ पूर्वी पाकिस्तान भी था। अगर पश्चिमी पाकिस्तान के पॉलिटिक्स इतनी पागल ना होती कि वो पूर्वी पाकिस्तान को एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते, तो ऐसी स्थिति में पूर्वी पाकिस्तान हो सकता है आज पश्चिमी पाकिस्तान के साथ में होता, पर पूर्वी पाकिस्तान 1971 में बांग्लादेश बन गया। खैर, पढ़ाई लिखाई से वहां के पॉलिटिशियंस को कोई लेना देना ही नहीं है। ज्यादा से ज्यादा एक ही किताब पढ़े होंगे, वो how to win friends and influence people, Dale Carnegie की। एक बार एक इंटरव्यू सुन रहे थे हम, उसमें नवाज शरीफ के यहाँ एक गार्डियन का कॉरेस्पॉन्डेंट गया। अच्छा, गार्डियन एक न्यूज़पेपर है, आप लोग जानते हो, बहुत दुनिया के बड़े बड़े न्यूज़पेपर में इनका नाम आता है, गार्डियन है। तो गा, <laughs> गार्डियन का कॉरेस्पॉन्डेंट मतलब उसका पत्रकार कोई गया होगा। उसने कहा कि यार एक बात बताइए, आपका जो ये महल है, इस महल में कहीं रिसाला है कोई? अच्छा, रिसाला जानते हो क्या होता है बाबू? रिसाला का मतलब होता है लाइब्रेरी।
पुस्तकालय। तो उसने पूछा कि रिसाला है कोई, कोई किताब उताब पढ़ते हैं आप? तो कह रहा क्यों, इम्तिहान है क्या कोई? इम्तिहान मतलब परीक्षा, कोई कोई एग्जाम है क्या? कह रहा क्यों क्यों कोई कहीं इम्तिहान है क्या? कह रहा अरे नहीं भाई, कम से कम थोड़ा बहुत पढ़ो लिखो भी तो। तो बेचारी जनता है ना वहां की परेशान है, बाकी बस चलो खैर, किसका अनलिखित है, <clears throat> सॉरी अलिखित है, तो अलिखित संविधान यूके का है। अच्छा, यूके का अलिखित संविधान कहने का मतलब ये नहीं है कि यूके का संविधान कहीं लिखा ही नहीं हुआ है, लिखा है लेकिन एक साथ इकट्ठा नहीं है। समझ रहे हो बाबू, एक साथ एक साथ नहीं है कि मतलब इकट्ठा हो यूके का संविधान। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे चल करके एक और क्वेश्चन है, संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? किसका इंस्ट्रक्शन दिया गया कि संविधान सभा बननी चाहिए? वेवेल का, क्रिप्स मिशन का, अगस्त ऑफर या कैबिनेट मिशन? और इसका सही आंसर आप सभी लोग जानते हैं, सही उत्तर है इसका कि कैबिनेट मिशन है जिसके कहने पर संविधान सभा बनी और संविधान सभा 6 दिसंबर 1946 को बनी। फिर उसके बाद 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग, आप जानते ही हो। आगे चले, एक और क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन हुआ करता था? तो president of the constituent assembly. अच्छा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पहले अस्थाई और स्थायी अध्यक्ष, अस्थाई अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। फिर स्थायी अध्यक्ष कौन बने? तो अस्थाई और स्थायी, तो अस्थाई में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब देखिए, हमारे देश में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को प्यार से बाबूजी कहा जाता है और कितना बढ़िया है कि जब भारत आजाद हुआ और उसके बाद पहला लोकतंत्रात्मक विशेषता भारत की हमारे सामने आई तो बाबूजी बने हमारे राष्ट्रपति और चाचा जी बने हमारे प्रधानमंत्री, और बाबूजी और चाचा जी ने मिलकर के देश चला दिया। अब बताइए, है ना, जितने लोग लाइव हैं और लाइक नहीं किए हैं, बाबू बताइए हम आपसे क्या डिमांड करते हैं? मात्र एक लाइक जिन्होंने नहीं किया उनसे कर दीजिए, अच्छा लगा ना, ऐसे थोड़ा ताली मार दीजिए। चलो आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन हुआ करता था? तो संविधान सभा का अध्यक्ष आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हम वैसे ही बता चुके हैं। आगे बढ़ करके एक और क्वेश्चन, राजनीतिक समता कहां पाई जाती है? पॉलिटिकल इक्वालिटी, जब प्रिविलेज का एब्सेंस हो, विशेषाधिकारों का अभाव हो, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज हो, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार हो, या फिर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, धन का समान वितरण हो, और या फिर रैशनैलिटी और इंटेलेक्चुअलिटी ऑफ अ पर्सन हो, व्यक्ति की तर्क संगतता या बौद्धिकता। क्या लगता है बाबा, बताओ जल्दी से, है ना। <laughs> Thank you so much, like कर दिए हैं आप। जो लोग नहीं किए हैं उनसे रिक्वेस्ट थी, ऐसे आप जानते हो रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करते हैं हम। तो देखो बाबू, यहां पर सही आंसर है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इसका मतलब यह है कि इकसठवां संविधान संशोधन हमारे जब संविधान में उन्नीस सौ नवासी में लाया गया था तो इसने राजीव गांधी जी के समय पर क्या किया? देखिए, राजीव गांधी जी भी एक बात जानते थे बहुत अच्छे से। राजीव गांधी जी जानते थे कि कोई भी व्यक्ति 18 साल की उम्र में अपने प्रतिनिधि को चुन करके देश की सरकार चला सकता है, लेकिन 18 साल की उम्र में शादी करके परिवार नहीं चला सकता। 18 साल की उम्र से 3 साल और परिपक्वता होनी चाहिए, तब जाकर 21 की उम्र में वो शादी कर पाएगा। राजीव गांधी <laughs> राजीव गांधी जी इस बात को जानते थे कि कोई व्यक्ति, है ना, कोई व्यक्ति 18 की उम्र में अपने प्रतिनिधि को चुन के देश की सरकार चला सकता है, लेकिन काज ब्याह, शादी ब्याह करके अपने परिवार को नहीं चला सकता। इसीलिए 3 साल और बड़ा हो जाए 21 के बाद। और आजकल तो, आजकल शादी करने का सिस्टम ही ऐसा हो गया है ना, लोग इतना लेट लेट शादी करते हैं, 34 साल 35 साल, है ना, 34 साल 35 साल। हमारे दादाजी जब 34-35 साल के थे तो उनके सारे बच्चे 6 के 6 हो चुके थे। <laughs> दादाजी हमारे फुर्सत हो गए थे, परिवार और हो गया था उनका। चलो आगे चलते हैं, एक और चर्चा। ये बताओ जल्दी से, सेकुलर का मतलब क्या होता है? अच्छा, आपको एक मजेदार बात बताएं। एक अभी हम हाल ही में किताब पढ़े हैं, वो किताब का नाम है इंडिया भारत एंड पाकिस्तान। वैसे <clears throat> इंडिया भारत और पाकिस्तान के पहले एक किताब और आई है, इंडिया दैट इज भारत. ये किताब है जे साई दीपक साहब की, एक बहुत ही अच्छे राइटर हैं। हम सोचे उनके व्यूज को देख करके कि उनकी किताब को पढ़ना चाहिए। उनकी किताब को पढ़ने के बाद हमको ये समझ में आया कि यूरोप में जितने चर्च राज्यों के ऊपर अपना धर्माधिकार रखते थे, उन धर्म के अधिकारों से राज्यों को फ्री करने के लिए सेकुलर शब्द को लाया गया था। यूरोपियन रूप का है सेक्युलरिज्म, सेक्युलरिज्म। भारत तो पहले से ही सेकुलर है। भारत क्या कहता है? देखो, भारत पहले से ही यह कहता रहा है ना, सर्वधर्म समभाव। अच्छा, अब देखिए, अगर कोई कहता है सर्वधर्म समभाव या कोई ये कहता है वसुधैव कुटुंबकम, इसका मतलब क्या है? आपने यूरोप में पढ़ा है कहीं कि वो लोग ऐसा कहते हो everyone is welcome, everyone is our family? नहीं ना, कभी नहीं कहते। तो वसुधैव कुटुंबकम, सर्वधर्म समभाव, ये तो भारत के वैसे भी नेचर में था। अब यूरोप में चर्चों के प्रभाव से वहां के राज्यों को, वहां के राजाओं को फ्री करने के लिए सेकुलर शब्द डाला गया। हम भी पढ़े तो यूरोप से ही सेकुलर शब्द को सीधे सीधे इंपोर्ट करके ले आए, मतलब आयात कर लिया उसका। <coughs> आहा हा, नींद आ गई।
<laughs> सॉरी छींक आ गई। तो देखो भैया, इसका सही आंसर क्या है? जिसका अपना कोई धर्म ना हो। ऐसा सेकुलर का मतलब होता है पंथ निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष नहीं होता, याद रखिएगा। अब आपको आज बताना है कि पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष में क्या अंतर है, ठीक है, क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। चलो आगे बढ़ें। भारतीय सरकार, संविधान केवल सरकार के लोकतांत्रिक रूप की कल्पना नहीं करता, बल्कि एक लोकतांत्रिक समाज की भी कल्पना करता है। क्यों? क्योंकि इसकी विचारधारा कहां से उत्प्रोत है? आईबीएसीआईओ वालों ध्यान दो थोड़ा सा, जो हमारे सेशन में पढ़ते हैं इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। The Indian constitution not only envisages the democratic form of the government but also a democratic society because it is imbued with the ideology of justice, freedom, equality और ब्रदरहुड। अब देखो आप, देखो दोस्तों, हम जब हमारी प्रस्तावना को पढ़ते हैं, हमारे संविधान के प्रियम्बल को पढ़ते हैं, तो प्रियम्बल में तीन चीजें, justice, social, economic and political कहा जाता है ना। इक्वालिटी हर चीज की, फ्रीडम हर चीज का। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा कि भाईचारा, इक्वालिटी, फ्रीडम और सब कुछ मिला करके एक दो तीन चार, इस प्रश्न की जय जयकार। आगे बढ़े, एक और क्वेश्चन है, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहां देख सकते हैं? संविधान के अंदर ही देख सकते हैं, है ना। <laughs> Ideals of democracy within the constitution can be seen in the preamble of the constitution. ये जो इंट्रोडक्शन, इसको प्रियम्बल कहते हैं। अच्छा, प्रियम्बल के बारे में दो तीन बातें याद रखना बाबू, इंट्रोडक्शन नहीं, इसको प्रियम्बल कहते हैं। देखो प्रियम्बल, प्रियम्बल के अंदर कंटेंट कहां से लिया गया है? प्रियम्बल का जो कंटेंट है वो कंटेंट है ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन का। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन है ना, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन नेहरू जी लेकर के आए थे उद्देश्य प्रस्ताव, और ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन या उद्देश्य प्रस्ताव को नेहरू जी लेकर आए 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में। 22 जनवरी 1947 को ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पास हो गया। उसके बाद जाकर ये हमारे संविधान के अंदर का कंटेंट बना प्रस्तावना का। लेकिन कंटेंट भले ही ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन का हो, कंटेंट के बाद दूसरा पॉइंट क्या है तो याद रखिएगा, content number one objective resolution, number two इसके अंदर की जो लैंग्वेज है, जिस लैंग्वेज में लिखी गई है प्रस्तावना, वो ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। और तीसरा कि प्रस्तावना होनी चाहिए, ये फीचर ये लिया गया है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। तीन तीन चीजें याद रखिए। 13 दिसंबर 1946 को ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जवाहरलाल नेहरू द्वारा लाया जाना, 22 जनवरी 1947 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा नेहरू जी के इस ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन को पास कर दिया जाना, आगे चल करके हमारे प्रियम्बल का कंटेंट बना। और प्रियम्बल का कंटेंट तो ठीक है, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन में लिखी हुई बातें हैं, लेकिन प्रियम्बल की लैंग्वेज कहां से लेकर के आए?
तो प्रियम्बल की लैंग्वेज लेकर के आए ऑस्ट्रेलिया से, और प्रियम्बल होना चाहिए संविधान में, ये फीचर कहां से लेकर के आए, ये फीचर या जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट कहां से लेकर के आए, तो याद रखिएगा ये कंसेप्ट हम यूएस से लेकर के आए। देख रहे हो विनोद, कितना बढ़िया से gk gs पढ़ रहे हो तुम। आगे बढ़ो। संविधान में भारत को निम्नलिखित में से किस रूप में घोषित किया गया है? Sovereign democratic republic, socialist democratic republic, sovereign socialist secular democratic republic या एक रिपब्लिक? बताइए। देखिए कितना बढ़िया है, इन सब के बारे में आपको जानना है। वैसे तो इसका आंसर आप सभी लोग जानते हो, आंसर होगा इसका सी। ये सेकुलर शब्द <laughs> है ना, सेकुलर शब्द और सोशलिस्ट शब्द, ये सब बयालीसवें संविधान से जोड़े, बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़े गए थे ना। अब यहां मुद्दा समझिए, मुद्दा यह है कि प्रभुसत्ता संपन्न, प्रभुसत्ता संपन्न का मतलब होता है प्रभुत्ववादी। सोवरिन का मतलब भारत अपने मामले खुद से सुलझा सकता है, बाहर से किसी के भी इंटरफेरेंस की कोई आवश्यकता नहीं है। हमारे घर में अगर कोई मसला है तो हम अपने घर का मसला सुलझा सकते हैं, बाहर से हमें कोई उधार के लठैत नहीं चाहिए। दूसरा सोशलिस्ट, समाजवाद। भाई समाज के हर वर्ग को बराबर अधिकार मिलेंगे, चाहे वो राजनैतिक अधिकार हो, चाहे वो मौलिक अधिकार हो, चाहे वो आर्थिक अधिकार हो। फिर सेकुलर का मतलब पंथ निरपेक्ष, किसी एक पंथ को भारत का संविधान नहीं मानता। सर्वधर्म समभाव, आर्टिकल 25 कहता है कि जिसे जो धर्म मानना हो वो धर्म मानने की स्वतंत्रता उस व्यक्ति के पास है। फिर आता है democratic, to the people, for the people, by the people, लोगों के लिए, लोगों के द्वारा, लोगों का, है ना। तो याद रखिए डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी का मतलब हम ही अपने प्रतिनिधि को चुनेंगे और फिर वो हमारे ऊपर प्रशासन शासन करेगा। और रिपब्लिक का मतलब भारत का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति कोई भी बन सकता है। ब्रिटेन रिपब्लिक नहीं है, ब्रिटेन का प्रथम नागरिक वहां की राजा रानी यही सब होते हैं ना। अब वो कोई भी नहीं हो सकते, वो सिर्फ राजा रानी का वंशज ही है जो अगला ब्रिटेन का प्रथम नागरिक बनेगा। पर भारत में क्या है, भारत में तो कोई भी भारत का प्रथम नागरिक बन सकता है, यानी राष्ट्रपति बन सकता है। अभी बताओ, What was the actual constitutional position of the Republic of India at the time of the Constitution came into the force on January 26, 1950? मतलब कि ये बयालीसवें संविधान संशोधन के पहले भारत के गणतंत्र की यथार्थ संवैधानिक स्थिति 26 जनवरी 1950 को लागू होने के समय क्या हुआ करती थी। थोड़े-थोड़े अच्छे क्वेश्चन है ना ये, थोड़े-थोड़े ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके, अ, जीडी एमटीएस के एग्जाम से थोड़ा सा लेवल ऊपर करके लाए हैं। एक्चुअली इनको हम ढूंढ ढूंढ के ला रहे हैं आजकल। भारतीय जब हम खाली बैठे होते हैं ना, तो हम खाली बैठे टाइम यही करते हैं कि चलो कुछ क्वेश्चन ढूंढ लें, ठीक है। बहुत सारी चीजें हम लोग यहाँ पे, अ, एकदम रख देते हैं उसको, ताकि कोई क्वेश्चन आ गया तो उसको रख देंगे पॉलिटी में ले जा करके, फिर पॉलिटी का वही क्वेश्चन ला करके आपको क्लास में जब मौका मिलेगा तो पढ़ाएंगे। यही करते रहते हैं, घुमाते रहते हैं ये, ठीक है। अब देखो दोस्तों, ठीक, जानवी त्यागी कल से शुरू होगा सुबह 9 बजे से। और अभी तो सीएसआईआर की भी वैकेंसी आ चुकी है बबुआ। सीएसआईआर की वैकेंसी को देख करके हमारे स्टूडेंट डरे हुए थे, कह रहे थे कि सर ये तो यूपीएससी का सिलेबस है। तो क्या हुआ, यूपीएससी इंसान क्रैक नहीं करते, यूपीएससी ग्रेजुएट लोग क्रैक नहीं करते। अरे 33 साल तक के लोग उसे भर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप मान के चलो कि जो लोग अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लोग भरे होंगे फॉर्म, और आपका कंपटीशन बढ़िया है यार, बेहतरीन पढ़ाई कीजिए। और ये बात तो आप जानते हैं ना कि मानव जब पांव उठाता है पत्थर पानी बन जाता है, समझ रहे हैं। रामधारी सिंह दिनकर एक बहुत अच्छी लाइन लिखा करते थे। वो लिखते थे कि तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, पाते हैं जग में प्रशस्ति अपना कर्तव्य दिखला के, हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक, वीर खींच कर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने बड़े अकबर महान शासक हैं, अगर आपके सामने महाराणा प्रताप हैं तो महाराणा प्रताप अपनी महानता को सिद्ध कर देंगे। भारतीय इतिहास में आप देख लीजिए कि भले ही दिल्ली सल्तनत में कोई बहुत महान शासक बैठा रहा हो जिसे इतिहास में महान बताया गया, बट बावजूद उसके यदि कोई वीर शासक हुआ है उसने इतिहासों में लीक खींच दी है। इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि बहमनी कितने मजबूत हैं, कोई एक राजा कृष्णदेव राय साउथ से उठेगा और विजयनगर से लेकर के ओडिशा, ओरुगल्लू, वारंगल, काकतीय सबको जीतते हुए और पूरे साउथ इंडिया को एक कर देगा। जब बाबर अपनी आत्मकथा लिखेगा तुजुके बाबरी, तो बाबर अपनी आत्मकथा में लिखेगा कि कृष्णदेव राय बहुत महान शासक है। याद रखिए, वीर खींचकर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। जिसके अंदर शूरवीरता है वो इतिहासों में लीक खींच देगा। 80 घाव लगे थे तन में, फिर भी व्यथा नहीं थी मन में। राणा सांगा, बाबर लिखता है कि मैंने जीवन में इतने युद्ध लड़े पर मैंने राणा सांगा से महान योद्धा नहीं देखा। क्यों? वीर खींचकर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। कोई महान किसी को भी बताता रहे, कितने सिलेक्शन लोग हो जाएं, लेकिन याद रखिएगा आपका नाम, चाहे वो छत्रपति शिवाजी महाराज हो, कितना ही बड़ा शत्रु आपके सामने क्यों ना हो। आपको पता है औरंगजेब का शासनकाल जो हम देखते हैं वह एशिया में उस शताब्दी में, यानी 17वीं शताब्दी में एशिया के अंदर किसी सबसे बड़े भूभाग पर अगर कोई शासन कर रहा था तो वह औरंगजेब था, सबसे बड़े भूभाग में। पर बावजूद उसके छत्रपति शिवाजी महाराज खेल दिया ना, नाम तो आ ही जाएगा। वीर खींचकर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। अब हीन मूल कोई है उसके ऊपर देख करके जग कहेगा गलत है, ठीक है, नहीं है, हाँ है, क्या है, कहा, कैसा, को, को, ये सब करते रहेंगे। उधर से वो एक व्यक्ति आएगा और वो आसमान को चीरते हुए ऐसे निकल जाएगा रॉकेट की तरह, लीक खींच देगा वो। लीक खींचने का मतलब होता है एक लाइन खींच करके रख देना जिससे लोग चल करके आगे बढ़े।
चलो आगे चलें, एक और प्रश्न। तो देखिए यहां तो फिलहाल हम क्या कहना चाह रहे थे, यहां कहना चाह रहे थे कि पहले प्रजातांत्रिक सोवरिन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था, पहले सोशलिस्ट और सेकुलर शब्द नहीं थे। सोशलिस्ट, सेकुलर, इंटेग्रिटी ये सब शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन के बाद में डाले गए हैं, याद रखिएगा। आगे चलें, भारत के संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से वह शब्द कौन सा है जिसका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से नहीं किया गया है? सोशलिस्ट, सेकुलर, इंटेग्रिटी, लॉयल्टी। तो ये देखो दोस्तों, निष्ठा, <laughs> ये लॉयल्टी का नहीं किया गया है, बाकी तो मान लो सब के सब पहले ही हुआ करते थे। डिग्निटी भी नहीं है वैसे, टू बी वेरी ऑनेस्ट, लेकिन यह है कि इंटेग्रिटी है। मैं सोचा इंटेग्रिटी को इसने गरिमा लिखा होगा, पर कोई बात नहीं। ये बताइए संविधान की प्रस्तावना में भारत को क्या कहा गया है, प्रियम्बल में क्या कहते हैं भारत को, बताइए बताइए। सर्वसत्ताधारी लोकतांत्रिक समाजवादी धर्मनिरपेक्ष गणराज्य। तो भैया इसका सही आंसर तो सर्वसत्ताधारी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य भी है, याद रखिएगा। It's a democratic republic country we are living in, it's India, India that is Bharat, और इसकी जगह होना चाहिए भारत दैट इज इंडिया. मैं कहता था ना आपसे कि देखो, जब जब आप कोई भी भारत का धर्मग्रंथ पढ़ोगे, भारतीय ग्रंथों को पढ़ोगे, पुराने ग्रंथों को, प्राचीन काल के ग्रंथों को, हर जगह भारत को भारत ही लिखा हुआ है। उत्तरम यत समुद्र से हिमाद्रिश्चैव दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र संतति। विष्णु पुराण के अध्याय दो के तीसरे श्लोक में ये लिखा हुआ है। अब बताइए कि वह देश जो महासागर के उत्तर में तथा हिमालय के दक्षिण में है, उसका नाम भारत है और उसमें रहने वाले लोगों को भारतीय कहा जाता है। अब बताएं, कहीं पर भी है ना, तो कहीं पर कोई कमी नहीं है। आगे बढ़ा जाए, एक और प्रश्न ये बताइए, संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? Which of the following ideals was not included in the preamble while drafting the constitution? याद रखिएगा, यहां पर एक शब्द जो नहीं डाला गया था वो था समाजवादी। भारत पहले से ही समाजवादी था भैया, है ना, समाजवादी, सोशलिस्ट। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? सर्वसत्ताधारी लोकतंत्रीय गणराज्य, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या संघीय? और इसका सही आंसर देखो देखो याद रखो, फेडरल शब्द का उपयोग नहीं किया गया है। Which expression is not used in the preamble of Indian constitution? तो देखो दोस्तों, फेडरल। अच्छा एक बात बताइए, इंडिया को एक क्वासी फेडरल स्टेट किसने कहा? किसने कहा है कि भारत एक अर्ध परिसंघात्मक व्यवस्था है?
ये आपसे बड़ा बढ़िया प्रश्न पूछ रहा हूं मैं। किसने कहा कि भारत एक अर्ध परिसंघात्मक व्यवस्था है? फेडरल का मतलब होता है परिसंघ, फेडरेशन का मतलब परिसंघ होता है, और दूसरी बात जो हम संघ की कर रहे हैं वो है यूनियन। क्वासी फेडरल स्टेट किसने कहा भारत को? भारत के संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? उद्देशिका का मतलब यह कहना चाह रहे हैं कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार, है ना, कितनी बार अमेंडमेंट किया गया है। बयालीसवां अमेंडमेंट ही है जिसने संविधान की प्रस्तावना में कुछ जोड़ा हो। देखो, प्रस्तावना से कुछ घटा तो सकते नहीं है, प्रस्तावना के साथ जोड़ना ही पड़ेगा। और इसका सही आंसर क्या है? तो सही आंसर दोस्तों याद रखिएगा, वंस, एक ही बार। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976। हमारे संविधान की प्रस्तावना में किस चीज का उल्लेख नहीं है? The preamble of our constitution does not mention justice, brotherhood, equality of reputation या एडल्ट फ्रेंचाइज। किसको मेंशन नहीं करती? बताओ जल्दी से। ठीक है, जल्दी से आंसर करिए फटाफट, क्या आंसर होने वाला है इसका? हम्म। चलो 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 आंसर करो, देख लेंगे संध्या कौन है वो। संविधान की प्रस्तावना में अगर उल्लेख नहीं है किसी चीज का तो वो है एडल्ट फ्रेंचाइज का, कोई मताधिकार का है ना, कोई मेंशनिंग नहीं है, बाकी तो आप जानते ही हो। आगे चलें तो एक और क्वेश्चन है, संविधान के निर्माताओं और मन, सर, निर्माताओं के मनोभाव और आदर्श कहां प्रतिबिंबित होते हैं? क्वेश्चन है ये, ठीक है, जल्दी से फटाफट इसका आंसर देना शुरू कीजिए। The sentiments and ideals of the makers of the constitution are reflected in, है ना, sentiments and ideals of the makers of the constitution are reflected in, मूल अधिकारों में दिखता है, मनोभाव और आदर्श, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में दिखता है, प्रियम्बल में दिखता है, फंडामेंटल ड्यूटीज में दिखता है। और इसका सही आंसर है कि प्रियम्बल में ही दिख जाता है हमें। We the people of India having solemnly declared that, और उसके बाद जो लाइंस लिखी हुई हैं वो सारी की सारी भारत के संविधान के सत्व को बताती हैं, तत्व को बताती हैं। भारतीय संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहां पर हुआ है? What is, where is the world, where is the word federal used in the constitution of India? प्रस्तावना में उल्लेख हुआ है, भाग तीन और तीन में ही उल्लेख हुआ है, अनुच्छेद 368 में उल्लेख हुआ है, या कहीं भी संविधान में उपयोग नहीं हुआ? तो देखो दोस्तों, संविधान में कहीं भी उपयोग नहीं है। India is not a federation, federal शब्द कहीं है ही नहीं, यूनियन शब्द है। भारतीय संविधान में सम्मिश्र यानी संयोजित भारत का वर्णन निम्नलिखित में से किस प्रकार किया गया है? एक राज्य संघ, एक अर्ध संघ, राज्यों का संघ तथा राज्य क्षेत्रों का परिसंघ, या अंशतः एकात्मक अंशतः संघीय, यानी कि state union, semi federal, confederation of states and union territories, या partly unitary and partly federal. सही आंसर दोस्तों इसका हो जाएगा राज्यों का संघ तथा क्षेत्रों का एक परिसंघ, confederation of states and union territories.
है ना, union of states and union territories. तो इस तरह से सब कुछ इकट्ठा है। अच्छा, <clears throat> एक स्टूडेंट है जो पूछ रहे हैं कि सर फेडरेशन का मतलब क्या होता है, फेडरल का मतलब क्या होता है। देखो, एक ऐसी व्यवस्था जहां पर देश के अंदर वो राज्य जो अपने पास अलग होने का, अलग संविधान रखने का, अलग राज्यों से डील करने का पावर रखते हो, वह फेडरेशन कहलाता है। अब जैसे United States of America, United States of America के अंदर 50 राज्य हैं और वो 50 राज्य अलग हो सकते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, लेकिन भारत एक यूनियन है, भारत एक संघ है, परिसंघ नहीं है। फेडरेशन मतलब परिसंघ, यूनियन मतलब संघ। भारत के अंदर जितने भी राज्य हैं वह भारत से अलग नहीं हो सकते, अलग संविधान नहीं रख सकते और साथ ही साथ कभी भी किसी भी दूसरे देश से स्वतंत्र रूप से कोई डील नहीं कर सकते जब तक कि भारत उसमें इन्वॉल्व्ड ना हो। समझ गए विनोद? सही आंसर क्या है तो बताइए। From which constitution were the fundamental rights in Indian constitution taken? And the correct answer is going to be the American constitution, US constitution से लेकर के आए थे। ठीक है, तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से हम लेकर के आए थे फंडामेंटल राइट्स। आगे बढ़ें, एक और क्वेश्चन है, नागरिक समता का आशय क्या है? सिविल इक्वालिटी मींस कानून के समक्ष समता, अवसर की समानता, धन का समान वितरण या राज्य के मामलों में भागीदारी का समान अधिकार। और टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपको बताऊं, जब जब सिविल इक्वालिटी का मतलब देखा जाएगा तो इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी देखा जाएगा। ये आर्टिकल 16 में हमारे संविधान में लिखा हुआ है, लेकिन इसमें एक अपवाद है और उस अपवाद का नाम है आरक्षण। Reservation is an exception in the right to equality of opportunity. The reason being is that वहां पर फिर इक्वालिटी नहीं है। रिजर्वेशन जिनको मिलता है उनको एक पर्टिकुलर अधिकार मिलता है, उस सीट पर सिर्फ और सिर्फ रिजर्व्ड कैटेगरी के लोग ही जा सकते हैं। आगे बढ़े, आगे चल करके संविधान के किस धारा के अंतर्गत, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है? अगर मान लो हम किसी के मौलिक अधिकारों का चीर हरण कर दें तो वो कहां जाएगा? सीधे सीधे ये प्रश्न है। Under which section of the constitution can any person directly raise a case of violation of fundamental rights in the Supreme Court of India? 32, 28, 29 या 31। और इसका सही आंसर ये धारा नहीं है, ये यहां पर आर्टिकल लिखा हुआ होना चाहिए, ये मेरी गलती है जो मैंने ट्रांसलेटर में ज्यादा चेक नहीं किया। आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 को क्या कहते हैं? आर्टिकल 32 को कहते हैं heart and soul of Indian constitution.
Heart and soul of Indian constitution. और ये जो heart and soul of Indian constitution है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, ये heart and soul of Indian constitution कहां से, कैसे, कब, कहां, क्यों, क्यों, किस लिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इसको कहा था भैया, है ना। याद रखिएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि ये आर्टिकल 32 हमारे संविधान की हृदय और आत्मा है। देख रहा है विनोद कितना काम किया। चलो दोस्तों, हम आपको ना एक जानकारी देना चाहते हैं और वो जानकारी आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, इसलिए लीजिए उस जानकारी को और समझिए थोड़ा सा। आप लोगों की तैयारी के लिए हमारे पास है एक रामबाण, जिसको कहते हैं एसएससी का महापैक। 2024 आने वाला है और 2024 आने वाले 2024 के लिए आपकी तैयारी होनी चाहिए एकदम उम्दा और जबरदस्त। इस उम्दा और जबरदस्त तैयारी के लिए आप क्या कर रहे हैं? अगर मैं आपसे कहता हूं कि आपको जरूरत है कुछ ऐसी चीजों की जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण हो। फॉर एग्जाम्पल, मैं कहता हूं कि आपको तैयारी करनी है अगर, तो सबसे पहला काम कि आपका सिलेबस पूरा होना चाहिए। दूसरा काम आपको क्विज उसके ऊपर मिलनी चाहिए। तीसरा ये कि आपको मॉक टेस्ट अच्छे से मिले। चौथा ये कि आप वीडियोस को जब चाहो तब देख पाओ और आपका रिवीजन हो जाए। और पांचवा पॉइंट ये कि आप लोग मेहनत से अपने ई बुक से डाउट क्लियर, क्लियर कर पाओ और फिर आपको डाउट रूम की सुविधा अलग मिले, यानी कि हम वहां पर हों और आपके सभी के डाउट सॉल्व कर रहे हों। अगर ये सब सुविधाएं आप एक साथ चाहते हैं ना बाबू, तो एसएससी का महापैक आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में आ रहा है, दोनों में। देखिए बताते हैं करना क्या है, आपको मिलेगा क्या क्या। यहां पे बड़े ही ध्यान से आप देखो, ये आपके गूगल बाबा हैं। अब गूगल बाबा पर जब भी आप जाते हो, आप यहां पे सर्च करो अड्डा 24/7। जैसे ही अड्डा 24/7 सर्च किया, ये देखिए ये एक पहली लिंक ओपन होकर के आई। इस लिंक को क्लिक कीजिए। जैसे ही लिंक को क्लिक करें तो ये वेबसाइट ओपन होकर के आ गई, ठीक है। और ये जो वेबसाइट ओपन होकर के आई है ना, इसमें ऑल कोर्सेस में जाइए, ऑल कोर्सेस में एसएससी पर पहुंचिए और एसएससी पर पहुंचने के बाद आपको करना क्या है, आपको जाना है सीधे एसएससी महापैक पर। और एसएससी महापैक ये देखो, एसएससी महापैक में CGL, CHSL, MTS, GD, CPO, selection post सबकी तैयारी हम करवाते हैं। और इसमें जो आपको वैल्यू देते हैं वो वैल्यू भी तो एक बार देखिए। 2000 घंटे की ऑनलाइन लाइव क्लास, 6341 टेस्ट सीरीज, 1942 ई बुक्स, 9853 वीडियोज। तो क्या ऐसा है जो आपको मिलता है और वो खास है? पहली बात तो ये है कि आप लोगों को SSC CGL, CHSL, CPO, GD, selection post, Mahapack, stenographer सबकी तैयारी करने मिलती है।
है ना। आप जिसकी चाहो उसकी तैयारी तो यहां से कर ही सकते हो बड़े अच्छे तरीके से, कोई नहीं रोक रहा। इवन दिल्ली पुलिस भी एसएससी महापैक के अंतर्गत आती है, एसएससी एमटीएस वगैरह वगैरह, इतनी सारी ई बुक्स, इतने सारे आपको वीडियो, सब कुछ मिलेगा। और यहां पर आपको फैकल्टी भी मिलेंगे। ये देखिए, Ashutosh Tripathi sir, Pawan Kumar sir, Navdeep Singh sir, Lord Ripon sir यहां पर हैं। लॉर्ड रिपन यानी मैं, मैं जब खुद ही हूं तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता ही नहीं है। हालांकि हमारे आशुतोष सर और पवन सर भी हैं जो आपको टेंशन लेने नहीं देंगे, पर मैं भी तो हूं जो बता रहा हूं आपको, ठीक है। हाँ, तो मेहनत करनी है जबरदस्त तरीके से और शानदार तरीके से आपको इसके बारे में जानना है। आप बाय now करने के पहले यहां देखिएगा एक कूपन ऑलरेडी लगा हुआ होगा दिसंबर 75, इसको रिमूव करिए। कोई कुछ भी कहे कूपन कोड यही लगाइएगा जो हम कह रहे हैं, चाहे आपके पास कॉल आए, चाहे आपको कोई फोन करके कहे वाई दो सौ तिरसठ। जैसे ही वाई दो सौ तिरसठ लगाओगे, किसी के कॉल आने पर, किसी के फोन आने पर बिल्कुल भी मत कर देना उनके हिसाब से काम, वरना रह जाएगा। इसलिए सत्ताईस सौ उनसठ मात्र में 12 महीने की वैलिडिटी के साथ ये एसएससी का महापैक आपके पास हाजिर है। और एसएससी के महापैक को आप बहुत बढ़िया तरीके से केटर कर सकते हो। अगर आप लोग ऐप डाउनलोड कर लो, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दी हुई है, तो आपको कॉइन मिल जाएगा। कॉइन मिलने के बाद आपको अप्लाई करना है कूपन कोड ऐप के अंदर। तो कूपन कोड याद रखिए, कूपन कोड होने वाला है वाई दो सौ तिरसठ। और जैसे ही वाई दो सौ तिरसठ कूपन कोड आप लगाएंगे, ये कूपन कोड लगाते ही ये जो सत्ताईस सौ उनसठ का बैच है, ये सत्ताईस सौ उनसठ का ना होकर के मात्र दो हज़ार छह सौ चालीस का आपको मिल जाएगा, छब्बीस सौ चालीस का। और छब्बीस सौ चालीस में CGL, CHSL, MTS, GD, selection post, stenographer, सारे के सारे एग्जामिनेशंस को आप केटर कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों एक बार आप सभी को फिर से कह देना चाहता हूं कि आने वाले समय में आपके लिए सारे के सारे बैचेस इसके अंदर शामिल होंगे। 26 तारीख से यानी 26 से हमारा एक बैच और भी ओपन हो रहा है, शुरू हो रहा है, जिसे आप देख सकते हो। एसएससी के महापैक की जगह सीजीएल पर जाइए और सीजीएल पर जाने के बाद शून्य से शिखर तक ये बैच आपके लिए लाइव आ रहा है और शून्य से शिखर तक वाले बैच में आप इनरोल कर सकते हैं। इस बैच में आपको 500 घंटे की ऑनलाइन लाइव क्लास मिलेंगी और 1700 से ज्यादा टेस्ट सीरीज मिलेंगी। कूपन कोड आप रिमूव कर दीजिएगा, जो भी लगा हो, आप वाई दो सौ तिरसठ लगाइएगा, वाई टू सिक्स थ्री, तभी आपको ये डिस्काउंट मिलेगा। और दोस्तों ये पॉइंट भी याद रखना कि जैसे ही कूपन कोड लगाया, जैसे ही कूपन कोड वाई दो सौ तिरसठ लगाया, काम बन जाएगा बबुआ। और ये 2023 आपको इतना भी पे करने की जरूरत नहीं। आप अगर ऐप डाउनलोड कर लेते हो, ऐप की लिंक से डाउनलोड करते हो जो हमने प्रोवाइड की है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आपके कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ऐप की लिंक पर क्लिक करने के बाद आप आराम से वाई दो सौ तिरसठ कोड से ये 2023 की जगह लगभग 1950 रुपए में ले सकते हो। ये फाउंडेशन आपका CGL, CHSL और हर एग्जाम के लिए काम आएगा। सो, धन्यवाद दोस्तों, ख्याल रखो, टेक केयर, जय हिंद।